हलो दोस्तों एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों हम लोग रेशियो पर डिसकस कर रहे थे और इसमें हम लोग 23 कोश्चन का डिसकर्शन कर चुके थे पिछली वीडियो में और आज की वीडियो में हम लोग Question Number 24 से इस के साथ ही साथ हम पिछली वीडि तो काफी अच्छे से समझ में आ जाता है सवाल इसलिए आप लोग जो है देखी का वीडियो पूरा अच्छे से और आसा हमें विश्वास है कि आप लोग जरूर बनाए होंगे सारा सवाल ट्राई जरूर किये होंगे चलिए जो सवाल आ गया है उसके लिए बहुत अच्छी अच्छी बात है और जो सवाल नहीं आया उसके लिए और ज्यादा अच्छी बात है कि अब आप यहां पर सीखेंगे अलग और अच्छे से चलिए कोस्टन नमबर 24 पर आते हैं दोस्तों बहुत सांदार सवाल है कोस्टन नमबर 24 की दो संख्याओं में 7-8 का अनुपात है और उन संख्याओं के बर्गों का अंटर 135 है तो संख्याओं क्या होंगे दो संख्याओं में 7-8 का रेसियो है कोई दो संख्या 7-8 के रेसियो में दिया है आपको मन करें तो यक्स मानिए मन करें तो ना मानिए ठीक है ना मन करें तो आप पहली संख्या दूसरी संख्या यह या एक तरीका और बताये थे कि आपको मन करें तो यक्स मानिए या तो मन करें तो यूनिट मान लीजिए कि यह वाली संख्या जो है साती यूनिट है और ये संख्या कितनी है आठी यूनिट है कोई तकलीफ है यहां तक नहीं अब कह रहा है कि इन संख्याओं के बर्गों का अंतर अब इसका बर्ग करिए तो साथ का बर्ग करेंगे तो कितना होगा नचाश होंइट हो जाएगा आठ का बर्ग करेंगे कितना हो जाएगा 64 ही निट और है समझ में अब इन दोनों का अंतर करना है पंद्रह का अंतर हो जाएगा यानिकि 12 यूनिट यहां पे जब आपने इस्क्वाइरिंग करी है तो इस्क्वाइर करेंगे तो यह जो यूनिट है यह क्या हो जाएगा इस्क्वाइर में हो जाएगा यानि कि 15 यूनिट इस्क्वाइर हो जाएगा ठीक है ना यूनिट की वैलू कितनी होगी दोस्तों तो 9 का अंडर रूट यानि की 3 हो जाएगा अब एक यूनिट की वैलू यहां से क्या find out कर लिया आपने 3 find कर लिया है अब यहां से आपको पूछ रहा है कि उसमें से संख्याएं क्या होंगी या संख्याओं का अंतर क्या होगा कुछ भी दोनों में से पूछ सकता है तो यहां से हम संख्या find करते हैं एक यूनिट की वैलू आ गया तीन तो यहां पे तीन रखेंगे सात्तियां क्या हो जाएगा 21 यानि कि पहली संख्या आपका 21 और दूसरी संख्या यहां से आपने find कर लिया पहली संख्या और दूसरी संख् यहाँ पर answer में 3 दिया हुए थोड़ा सा mistake हो गया है answer type करने में misprint दिया है कोई दिक्कत नहीं है answer 21 and 24 होगा चलिए इसके बाद से हम लोग आते हैं question number 25 पे 25 number questions क्या कह रहा है यदि A B और C में 270 उप्या इस परकार बाटा गया है कि A का भाग B के भाग के दो तिहाई के बराबर है तथा B का भाग C के भाग के तीन चौथाई के बराबर है तो A B और C प्रतेक का भाग क्या होगा प्रतेक का हिस्सा यहां पे पूछ रहा है बहुत तीजी सवाल है यह हम जब आपको समलित रेशियो बना रहे थे बता रहे थे ठीक है न तो उस समय हम आपको ABC का मान इस तरह के सवाल में निकालना सिखाए थे आज वही करना है यहां ABC में तीनों को मिलाके 270 रुपया ही देना है ठीक है न तीनों को मिलाके 270 270 रुपया देना है करा एका भाग B के भाग के दो तिहाई के बराबर है एका जो हिस्सा है वो B के हिस्से का टू थर्ड के बराबर है और जो B का हिस्सा है वो यहां पे लिख देते हैं जो B का हिस्सा है C के हिस्से का C के हिस्से का 3, 4 हई के बरावर है अब यहां से ए-ắc का ratio निकालना है आपको और कुछ नहीं है अब बताइए यहां पे और बी का ratio निकालेंगे कितना होगवे तो two is to three का ratio होगा यहां पे बी और सी का अनुपाद तीन संबंदे चार के रेशियो में होगा अब यहां पे बी और सी का रेशियो निकालेंगे तो 3 to 4 दिया हुआ है A.B.C. का संबलित ratio रेशियो निकालनें के लिए सब से पहले ये value बराबर होनी चाहीं यहाँ भी है यहाँ b BIG है तो direct abc का मान लिकालेंगे पहले सीधे गुड़ा करेंगे तीन दूना直接 पिर ऐसे गुड़ा करेंगे तो तीन पैने नौ फिर ऐसे गुड़ा करेंगे तो चारती या समलित रेसियों अब इसको 3 से भाग देंगे सब कर जाएगा 3 2 6 3 3 9 और 3 4 के 12 इसमें से सब का हिस्सा पूछ रहा है तो कोई दिख्कत नहीं सब का हिस्सा निकाल लीजिए मान लीजिए यह 2 यूनिट है यह 3 यूनिट है और इसको मान लीजिए कि यह 4 यूनिट है अगर हम टोटल टोटल वैलू ले लें तो 2 यूनिट A का है 3 यूनिट B का है 4 यूनिट C का है तो सब का हिस्सा मिला के कितना होगा 3 2 3 5 4 9 9 यूनिट होगा टोटल कितना होगा 9 यूनिट रेशियो में 9 यूनिट होगा इसकी तूलना किसे करेंगे 270 से करेंगे जो 9 यूनिट है वो 270 रुपय के बराबर है तो हम एक यूनिट की वैलू निकालेंगे, एक यूनिट की वैलू, तो 270 में किस से भाग कर देंगे, 9 से भाग कर देंगे, यानि कि एक यूनिट की वैलू कितनी हो जाएगे, 30 रुपया हो जाएगे, एक यूनिट की वैलू 30 है, तो 2 यूनिट की वैलू कितनी हो जाएगे, 60 रुपया हो जाएगी समझ गए तीन यूनिट की वैलू कितना हो जाएगी 90 रुपया हो जाएगी और चार यूनिट की वैलू कितनी होगी 120 रुपया हो जाएगी समझ में आ रहा ना तो यह हो गया एका हिस्सा बीका हिस्सा और सी का हिस्सा यह सवाल का उत्तर हो जाएगा कुछ इसी तरह का सवाल यह सब बहुत इजी इजी सवाल है थोड़ा सा इसमें दिमाग लगाना है फटा-फट एंसर करना है तो सब लोग समझ गया है 25 तक किलियर है किसी को कोई तकलीफ नहीं है अब इसके बाद से हम लोग कोस्चिन नमबर 26 को सॉल्व करेंगे 26 दिया कि 150 रुपया को ए बी तथा सी में इस प्रकार से बाटा गया है कि एक भाग बी और सी के कुल भाग का टू फिप्ट है चलिए A, B, C को 1,050 रुपया बाटा गया है A, B, C के बीच में 1,050 रुपया बाटा गया है करा कि A का भाग बिल्कुल एजी सा सवाल है A का भाग B और C के कुल भाग का सॉरी A का जो हिस्सा है वो B और C के कुल हिस्से का 2 बाटा में 5 है B और C के कुल हिस्से का 2 बाटा 5 है तो कहरा भी बताईए इसमें से A का हिस्सा क्या है तो कि बहुत तीजी है ये A का हिस्सा हमें निकालना है तो A अनुपात में B पलस C करेंगे तो क्या होगा 2 इस टू 5 होगा 2 is to 5 होगा ना 2 संबंधे 5 2 संबंधे 5 A, B, C का A का हिस्सा 2 रूपया है और B और C का हिस्सा 5 रूपया है या इसको यूनिट में कर लिजिए कि A का हिस्सा 2 यूनिट है और इसका हिस्सा कितना है 5 यूनिट है कोई तकलिफ नहीं आना अब एक बात बताईए अगर A का हिस्सा 2 यूनिट है B और C का हिस्सा 5 यूनिट है तो A, B, C 3 का हिस्सा कितना है तो 5 यूनिट में ये 2 लोग है और 2 यूनिट में अकेले है तो 3 मिला के कितना 7 यूनिट हो गया न 7 यूनिट टोटल हिस्सा है यहीं कि टोटल हिस्सा है 7 यूनिट का बात समझ में आ रहे हैं अब इसमें से आपको निकालना है एक का टोटल 7 यूनिट है एक का हिस्सा निकालना है साथ यूनिट टोटल है और इस साथ यूनिट में एक आहिस्सा कितना है दो यूनिट है समझ गए और टोटल पैसा कितना है एक हजार पचास रूपया है अब निकाल देजेए हां से साथ से भाग देंगे तो 15 से 105 152 30 एक का हिस्सा कितना निकल गया दोस्तों 300 रुप्या यही सवाल का जवाब होगा बिल्कुल आसान सा सवाल था यह इसमें तो कुछ है ही नहीं चलिए अब इसके बाद से अगले सवाल पर आते हैं अगला सवाल है बिल्कुल इजी सा यह भी है क्या कह रहा है दिया है कि 9900 रुप्य कि रासी को ए बी और सी में इस प्रकार से बाटा जाता है कि बी का हिसा ए और सी के कुल हिसे का 2 बाई 7 भाग है सी का हिसा ए और बी के कुल हिसे का 3 बटे 8 भाग है तो ए का हिसा बताईए यहा कोश्चन नमबर 25 की तरह सेम है 25 की तरह समझिएगा बस थोड़ा सा यहाँ पे निकालना है अलग अलग रेशियो 27 बहुत ही इंपोर्टें है आपका जो previous year में एक्जाम हुआ है आपका यह क्या गवर्ट का जो उस nesse को सब्सक्राइब प्यार्टी का जो एक्जाम हुआ था एक बार उस एक्जाम में भी एक सवाल इससे पूछा था एरिया में एक सवाल पूछा था वो भी रेशियो प्यादा रही था तो बहुत इंप्रोटेंट है इसको एकदम ध्यान से जो है समझेगा ध्यान से सिखिएगा चलिए 27 नंबर स का हिस्सा ए और सी के कुल हिस्से का देखिए बी का जो हिस्सा है वो हिस्सा ए और सी के कुल हिस्से का टू बाई सेवन टाइम है ठीकर दो बटा साथ गुना है और कि सी का हिस्सा ए और बी के कुल हिस्से का C का हिस्सा A और B के कुल हिस्से का 3 by 8 है 3 by 8 कर दिया सवाल में देखिए जैसे जैसे बोल रहाँ आप वैसे वैसे बना लिजी बिल्कुल इजी है अब कह रहा है कि A का हिस्सा क्या होगा इसमें A का हिस्सा निकालना है आपको तो आप सबसे पहले देखिए दो तरीके हैं बनाने के इसको बनाने का दो तरीका है मन करें तो आप यहां से B का हिस्सा टोटल में से निकाल लिजी मन करें यहां C का हिस्सा टोटल में से निकाल लिजी B और C का हिस्सा जोड़के टोटल में से घटा दीजी B और C का घटा देंगे तो A का हिस्सा बच जाएगा या तो आप ऐसा कर सकते हैं जैसे हम यहाँ पर निकाले हैं केवल दिया था कि A की वैलू B और C के 2 by 5 के बराबर है तो हम यहाँ से A का हिस्सा फाइंड किये हैं तो टोटल जो है यहाँ पर 3 का मिला के 9 है और उस 9 में से 2 भाग किसका होगा B का होगा और टोटल कितना है 9900 है समझते जाएगे वस 11 दुना 2200 रुपया यानि कि यहाँ से B का हिस्सा कितना निकलेगा दोस्तों 2200 रुपया निकल जाएगा यहाँ से आप निकाल लीजिए C का हिस्सा C का हिस्सा निकालेंगे तो 8 और 3 कितना होगा टोटल 11 है और 11 हमें से तीसरा भाग C का है और टोटल पैसा नी 9900 से गुड़ा कर गई तो 119 नी 9900 रुपया होगा C का हिस्सा 2700 कोई कोई तकलिफ है total हिस्सा 9900 है a का हिस्सा निकालना है आपको तो 9900 में से बी और जी का हिस्सा यह निकीutし 600 घटा देंगे तो कितना होजाएगा आपका 5000 रुपया होजाएगा ठीक है न यानि कि एको मिलेगा 5000 यही यह का हिस्सा है तो मन करें तो आप ऐसे बनाईए इस सवाल को या मन करें तो ratio निकाल के बनाईए चली हम ratio निकाल के भी सिखा देते हैं आपके दिमाग में जो बात जाएगी जैसे बनेगा exam में फटाफट आपको करना है ठीक है चले, तो इसका मैं दूसरा तरीका बता देता हूँ, second method second method A, B, C में 9900 रुपया बाटना है दे रहा है कि B का हिस्सा A और C के कुल हिस्से का 2 by 7 है C का हिस्सा A और B के कुल हिस्से का 3 by 8 टाइम है अब यहां से B और A पलस C का अगर रेशियो निकाला जाए B अनुपात में A पलस C तो यहां 2 संबंधे 7 हो जाएगा ऐसे ही अगर C अनुपात में A पलस B निकाला जाए तो यहां 3 संबंधे 8 हो जाएगा यहां तक तो किसी को तकलीफ नहीं होगी अब यहां के बाद उसे कैसे निकालना है आपको हम कल सिखाए थे अब देखी यहां पे B अनुपात में A पलस C लिखेंगे दो संबंधे 7 होगा यहां से हम ABC का रेशियो निकालना कल सिखाए थे आपको A पलस B यह हो जाएगा आपका 3 संबंधे 8 अब यहां से BC का रेशियो निकालेंगे फिर A का रेशियो निकालेंगे तब बांटेंगे देखिए काम कितना ज्यादा बढ़ जाएगा ठीक है ना अब 7 और 2 कितना होगा 9 8 और 3 कितना होगा 11 मा लेंगे टोटल पैसा कितना है LCM लेंगे निन्यान बे हो जाएगा 9 से भाग भाग देंगे 11 11 का गुड़ा करेंगे 11 से भाग देंगे 9 इसमें 9 का गुड़ा करेंगे 11 77 ग्यारे दुना 22 नो अठे 72 नो तियां 27 समझ गए अब यहां से आपका B का हिस्सा कितना निकल गया बाइस अब यहां ABC का पहले तो अनुपात लिखेंगे तो B का हिस्सा कितना निकल गया 22 एके लिए इधर जगा छोड़ देंगे C का हिस्सा कितना निकल गया 27 निकल गया तो यहां पे हो जाएगा 27 टोटल 99 रूपया था 27 वाइस और चास रूपया निकल गया तो एके लिए कितना बचेगा बताईए 50 रूपया बचेगा बचेग इसका है अगर हम टोटल टोटल यूणिट जोड देंगे तो कितना होगा भई 99 यूणिट होगा जो टोटल पैसा 99500 रुपय के बराबर होगा एक यूणिट की अगर वैलू निकालेंगे तो 99100 में 99 से भाग देंगे तो इतुक में तो कितना आ जायाँगा बद बताइए सौ आ जायेगा ना आ जायेगा सौ यहां Brendan व्लिर भाग देंगे तो सौ आङएगा था यहां थाई करेंगे समझ गया तो नहीं तो ऐसे रेशियों से बनाएंगे थोड़ा टाइम ज्यादा लग जाएगा है की नहीं कि अब इसके बाद हम लोग आते हैं कि कॉस्चन नंबर है कि ट्वेंटी एट पे ट्वेंटी एट भी कुछ इसी तरह से है दिया चीहाशी सो चालीस रुपे की रासी को इस प्रकार बाटा जाता है कि यह का पाँच गुना दे चार गुणा दी का दस गुना सभी आपस में बराबर है तो भी का हिस्सा क्या होगा चरब कोस्चन नमबर 28 नमबर 28 नमबर कोश्चन है 8,640 रुपया की रासी को बाटना है 8,640 रुपया की रासी को इस प्रकार बाटना जाता है A का 5 गुना जैसे जैसे कहें आप करते जाएए A का 5 गुना तो 5 A हो जाएगा ना कोई दिक्कत नहीं या तो इधर 5 लिखी या तो इधर बात बराबर हम इधर लिख देते हैं आपको कहीं confusion ना हो जाए A का 5 गुना B का B का 4 गुना C का 8 गुना C का 8 गुना और D का 10 गुना सभी ये सारे के सारे जो पैसे ना आपस में सब बराबर है बोला कि सब बराबर है तो कह रहा है इसमें B का हिस्सा बताओ B का हिस्सा बताना आपको जब इस तरह का अगर दिया रहे संख्या दिया रहे तो आपको कैसे ABC का रेशियो निकालना है इन राशियों का अनुपात कैसे बनाएंगे हम आपको बता चुके हैं इसके पहले ही बता चुके हैं कि जब भी बीच में बराबर बराबर होगा तो ABCD के गुड़ा में जो भी संख्या होगा उसको डाइरेक्ट उल्टा करके लिख देते हैं तो चलिए इसी तरीके से इसको बनाया जाए उल्टा करके अब यहां डाइरेक्ट हम ABC का रेसियो लिख किसी को कोई तकलिफ हैं तक है बिल्कूल तकलिफ नहीं होगी किसी को अब रेसियो को बराबर करने के लिए क्या करना पड़ता है दोस्तों L अठे कितना हो जाएगा 40, 4 दहां में 40, 8 पच्चे 40, 10 चवक के 40 हो गया LCM, clear, ABCD का LCM हो गया, रेशियो निकल गया, ABCD का रेशियो find out आपने कर लिया, अब क्या पुछ रहा है, इसमें से A का हिस्सा पुछ है न, A का हिस्सा पुछ दिया आप से, कोई दिक्कत नहीं है, A का हिस्सा बिल्कुल आप बता देंगे A का हिस्सा क्या होगा, यहाँ पर देखिए, A का हिस्सा यहाँ पर 8 यूनिट है, यह 10 यूनिट है, यह 5 यूनिट है और यह 4 unit है हम unit इसलिए लिखते हैं आप confused ना हो और कोई मतलब नहीं आप मत लिखिएगा जब practice हो जाएगा न तिक जाम में लिखिएगा मत बस हम समझाने के लिए लिख रहे हैं ठीक है एक ही value कितनी है 8 unit total value कितनी है total जोल लीजिये कितना है तो 5, 4, 9, 8, 7, 10, 27 total 27 है 27 unit है total रुपया 27 unit है उसमें से 8 रुपया एका है 27 unit में से 8 unit एका है और ऐसा करके total से गुड़ा करते हैं 86, 140 ठीक है न कोई तकलिफ नहीं है यहां तक और देखिए unit unit कट जाएगा 9, 3, 27, 9 से इसको कटिए 9, 9 कितना हो गाई 80, 96 के 56 अब 3 से काट दीजिए 32, 3, 96 ठीक है न अब गुड़ा करिए 0, 2, 8, 16 8, 3, 24 25 तो एका हिस्सा कितना हो जाएगा दोस्तों 25 160 रुपय हो जाएगे clear विल्कुल इजी सा सवाल है सवाल में कोई दम नहीं है sorry इसमें B का हिस्सा पूछ रहा था कोई बात नहीं एक का हिस्सा निकालना सिख गया तो B भी तो निकाली सकते हैं B का हिस्सा निकालेंगे तो कितना है B 10 है 10 यूनिट अट टोटल कितना है 27 अब इधर गुड़ा कर लेंगे 86, 440 से इधर 32, 320 बार में कटेगा तो B का हिस्सा निकालेंगे तो 32 वा जाएगा जिसका जिसका पूछेगा उसका उसका find out कर लेंगे बस आपको टोटल खेल है ratio निकालने तक का तो ये काम आपको करना होगा ratio निकालना होगा फिर बनेगा ये सवाल ठीक है ना तो हम आशा करते हैं आप सभी से कि अभी यहां तक किसी को कोई भी तकलीफ नहीं होगा चलिए अब हम लोग अगले सवाल के उर चलते हैं अगला सवाल है दोस्तों बहुत ही मज़ेदार सवाल है अगला जो question है आपका 29 ये बहुत मज़ेदार है question number 29 question number 29 मज़ेदार क्या है इसमें देखिए दिया है कि A पलस B अनुपात में B पलस C फिर अनुपात में C पलस A ऐसा दिया होगा और इतना बराबर दे रखा है 6 संबंदे 7 संबंदे 8 एक डाटा और दिया है और इसमें बोला है A पलस B पलस C की value भी given है A पलस B पलस C बराबर 14 दे रखा है और A पलस B पलस C बराबर 14 दे रखा है पूछ रहा है कि बताईए इसमें C का मान क्या होगा तो C का मान बताईए बहुत इजी सा सवाल है इसमें C का मान find out करना है बिल्कुल इजी सा है सवाल देखिएगा A पलस B, B पलस C, C पलस A इसको ध्यान से समझना है दोस्तों ध्यान से समझना है यहाँ पे जो 6 is to 7 is to 8 दिया है A पलस B का जो वैलू दिया है वो 6 unit दिया है थोड़ा सा हम बड़ा लिख देते हैं इसको मिटा के ताकि unit वहीं पे लिखने में बहुत मज़ा आएगा 6, 7, 8 तो 6 दिया था यहाँ पे यहाँ पे दिया था 7 और यहाँ पे दिया था 8 ठीक है न? ठीक है अब यहाँ पे देखे यूनिट हम लिख देते हैं कि A पलस B का जो वैलू है इसकी वैलू वो है 6 unit 7 unit और यह है 8 unit अब देखे अब समझे ध्यान से A पलस B की वैलू कितनी है? 6 unit आपको solve कैसे करना है A पलस B की जो वैलू है वो कितनी है दोस्तों? 6 unit है B पलस C की वैलू कितनी है? 7 unit है ठीक है न? B पलस C की वैलू 7 unit है उसी तरह से C पलस A की वैलू कितनी है? यहाँ इसमाल लिख देते हैं ठीक है? 80 unit है कोई तकलिफ नहीं यहाँ तक ना? सबको आ रहा है समझ में अथे से? आप देखिए अगर हम इसको जोडेंगे ठीक है? हम सारी वैलू अलग अलग लिखके क्या कर रहा है? जोडने जा रहा है अगर हम इसको जोडते हैं तो A पलस A दो बार है तो 2 A B और B दो बार है 2 B C C दो बार है तो क्या हो जाएगा? 2 C इतना बराबर 8 6 14 और 7 कितना हो जाएगा? 21 unit टोटल हमने जोड दिया ठीक है? तो 8 7 15 अच्छा 21 unit इसमें से 2 कामन करेंगे 2 कामन करेंगे तो A पलस B पलस C बचेगा इतना बराबर 21 unit कोई तकलिफ है हैं तक? नहीं है न? अब एक बात बताईए यहाँ पे A पलस B पलस C की वैलू गीभेन है कितना? 14 दे रखा है दिया है न? 14 दिया है तो हम यहाँ A पलस B पलस C के बदले में क्या लिख देंगे? 14 लिख देंगे तो 28 हो जाएगा और 28 बटा में 21 हो जाएगा और यहाँ क्या बचक जाएगा? एक unit बच जाएगा समझ गए? 24 दे रखाईश 27 या 21 यानि कि एक unit की जो वैलू मिला दोस्तों वो मिला आपका 4 by 3 देखिए कितना इजी है एक unit की वैलू कितना है? 4 by 3 आपको निकालना है C का मान कितना इजी है? C की वैलू जन निकालेंगे तो देखिए A पलस B पलस C बराबर कितना दिया है दोस्तों? 14 दिया है किसी को दिक्कत है यहाँ पे? नहीं है न? A पलस B पलस C बराबर 14 दिया है अगर हमें C का मान निकालना होगा तो हम 14 मेंसे क्या घटाएंगे? A पलस B घटा देंगे यहाँ A पलस B उधर लाके घटाएंगे न? अच्छा यहाँ पे C का मान हमें find out करना है तो हम क्या करेंगे? 14 मेंसे A पलस B का मान घटा देंगे अब एक बात बताएं यहाँ A पलस B के बदले में A पलस B के बदले में हम क्या लिख सकते हैं? 6 यूनिट लिख सकते हैं A पलस B के बदले में 6 यूनिट लिख सकते हैं किसी को दिक्कत है यहाँ तक 6 यूनिट लिख सकते हैं न? A पलस B के बदले में और एक यूनिट की वैलू 4 by 3 है तो हम 6 यूनिट की वैलू में 4 by 3 से गुना करेंगे तो 4 दूना 8 हो जाएगा यानि कि 14 माइनस 8 तो C क्या मान क्या निकल गया दोस्तों 6 यही सवाल का उत्तर होगा बिल्कुल इजी सा सवाल था कोई तकलीफ नहीं है इसमें सब लोग समझ च सवाल है ठीक है न तो इस तरह का सवाल कभी भी पूछे तो आपको घवराना नहीं है फटाफट इसका आप जबाब दे सकते हैं ठीक है कि क्लियर सबको समझ में आ रहा है मजा आ रहा है सबको किसी को दिक्कत नहीं हो रही है चलिए इसी प्रकार से आपका कोश्चन नंबर 3030 यानि कि 30 नंबर सवाल इसी तरह से दिया हुआ है एप ए अनुपात बी और परपोर्चन बीच में शमानुपात दिया है बी अनुपात सी देखिए कोश्चन ध्यान से कोश्चन नंबर 3030 कोश्चन नंबर 30 दिया है कि ए अनुपात में बी ए रेशियो बी फिर परपोर्चन दिया है बी रेशियो सी होतो हो तो ए का पावर फोर और बी का पावर फोर का मान पूछ रहा है बिल्कुल इजी सा सवाल है और इसको देखिए एंसर दिया है A square C square विल्कुल इजी इसमें कुछ है ही नहीं आप इसको A अपान में B लिख सकते हैं कल ऐसा सवाल करवाये थे इसको B by C लिख सकते हैं cross multiply करेंगे तो B का B में गुड़ा करेंगे B square और इधर गुणा करेंगे क्या हो जाएगा A C किसी को दिक्कत हुए नहीं हुए न B square के जगा हम क्या लिख सकते हैं A C अब बस और कुछ नहीं करना है यहाँ देखे A का power 4 है तो हम इसको A का power 2 गुड़े A का power 2 दो बार लिख सकते हैं ठीकना जब बीच में गुड़ा होता है और यहाँ पे क्या है सेम सेम संख्या होती है तो power जूड़ जाता है A का power 2 A का power 2 हम दो बार लिख सकते हैं उसी तरह से B का जो power 4 है तो B का power 2 का power 2 ऐसे भी तो लिख सकते हैं इसको समझा रहा है सबको न B का power 2 का power 2 लिख सकते हैं अब देखे B square के बदले में हम लिख देंगे A C यहाँ B square के बदले में A C आ जाएगा तो A square गुड़े A square और यहाँ पे B square के बदले में A C अजब A C लिखेंगे तो यह वाला square तो अभी है ही अब इसको A square गुड़े A square बरावर A square गुड़े C square अलग अलग कर देंगे यह कट जाएगा तो a square अनुपात में सी स्कोई या इसको बटे में लिख देंगे तो a square अपन में सी स्कुई हो जाएगा एक एक स्टेप हम पूरा डीटेल में समझा दे रहा हैं बता थर्टी वन है और कोश्चन नमबर थर्टी वन देखिए बहुत ही मज़ेदार सवाल है थर्टी वन नमबर सवाल समझेगा कोश्चन नमबर थर्टी वन यह भी पूछा हुआ सवाल है प्रिबियस यह में एक बार ऐसा सवाल पुछा हुआ है दिया कि 11700 11700 रुपे की रासी को ABC में इस प्रकार से बांटा जाता है कि इनके हिस्से का अनुपात 4 is to 3 is to 6 है अब देखिए ABC में बांटा गया 4 is to 3 is to 6 है इनके हिस्से का अनुपात दे रखा है करा कि गल्ती से यह सही वली बात थी सही में ऐसे करना था अब गल्ती से जो है बांट दिया गया ऐसे ABC को गल्ती से बांट दिया गया एक बटे चार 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 चे है या कुछ और है एक सेकंड में थोड़ा सा सवाल देख लेता हूं कि 4406 है या कोई और वैलू है थोड़ा सा एक सेकंड का समय लगेगा दो मिनट रुक जाईएगा आप लो थोड़ा सा धायर बनाए रखिए देखिए मिस्प्रिंट थोड़ा सा हो गया है यहां 1 by 4, 1 by 4 और 6 जो दे रखा है तो इसको भी बराबर कर लेते हैं देखते हैं यहां पर यहां पर देखते हैं यहां पर आप देखें तो ऐसे बाटना था 11,700 रुपया लेकिन गलती से ऐसे बाट दिया गया तो इसको भी बराबर कर लेते हैं देखते हैं यहां पर यहां पर कितना हिस्टा मिल यहां पर दोनों जगह दोनों जगते हिस्टा 12 कमज गए न अब देखी यहां पे इसका ABC का हिस्सा निकाल लो और उसी पैसे को इस रेशियो में बाट के देख लो ठीक है न इन दोनों अनुपात में 11700 रुपया जो है वह दोनों जगह अनुपात में बाट के देख लेते हैं कि कहां पे कम है और कहां पे ज्यादा है और कि किसको कम मिला किसको ज्यादा मिला फटाफट बाट के देख लिए जाए ठीक है न चले तो यहां पे जो है एक का हिस्सा कितना है दोस्तों यहां पे एक हिस्सा होगा चार यूनिट यहां पे एक हिस्सा होगा तीनी यूनिट यहां पे एक हिस्सा होगा छै यहां एक हिस्सा आपका तीनिड यहां पर चार योणिट और यहां पर दो यूणिट आपको यूणिट यूणिट लिखना नहीं इग्जाम में जब आपका प्रयक्तिस होगा समझदार हो जाएंगे चले तो यहां पे चलिए compare करते हैं ABC को एको मिला 4 यूनिट रेशियो में यहां 3 यूनिट यहां 6 यूनिट total मिला के कितना मिल गया तीनों को total कितना मिलेगा यहां पे बताईए 6,3,4,13 total 13 यूनिट है जो 11,700 रुपय के बराबर है 13 यूनिट 11,700 के बराबर है तो भाई एक यूनिट की अगर हम वैलू निकाले तो क्या होगा 11,700 बटा में 13 यानि कि एक यूनिट की जो वैलू होगी वह 900 रुपया होगी ठीक है ना एक यूनिट की वैलू 900 हो जाएगी अब इस 900 से सम्में गुड़ा करी एक यूनिट की वैलू 900 है तो 4 यूनिट की वैलू 36 तीन यूनिट की वैलू 27 और 6 यूनिट की वैलू 500 यहां तक किसी को कोई तकलीफ नहीं होगी 36, 37, 3500 सब लोग बराबर समझ रहे हैं अच्छे से उसी तरह से यहाँ पे देखिए ABC को कैसे मिला 3 यूनिट, 4 यूनिट 2 यूनिट, कितना हो गया 9 यूनिट 9 यूनिट, यह 9 यूनिट कितने के बराबर होगा दोस्तों, यह 11700 रुबया दो बाटना था, उसी के बराबर होगा एक यूनिट की बैलू निकाल लीजिए उसी तरह से सेम, ठीक है तो कितना होगा, 11700 बटा में 9, तो 13 130 हो जाएगा क्लियर यहाँ पे एक यूनिट की बैलू कितनी हो रही है, 130 हो जा रही है तब निकाल लिजे तीनों का हिस्सा यहां बे कितना है तो 113 कितना होगा 49 सो देखिए एक युनिट के वाइल लिए 130 तो तीन युनिट का 49 सो तेरा चौक के बावन सो तेरा दूना 26 सो कि सौरी अधिक तेरे चौक के बावन यहां पर दो जीरो होगा ठीक है वहीं कंफिर्ज हो रहा था ठीक है न तेरे सो क्लियर आप देखिए तो अब यहां पर निकाल लीजिए कि किसको कितना पैसा मिला यहीं पूछ रहा था ना किसको क्या पूछा है आगे पूछा है कि तो सबसे अधिक लाव किसको हुगा और कितना अब बताईए सबसे अधिक लाव e को यहां 3600 मिला था यहां 4900 e को लाव हुआ कि नहीं बताईए एक को 1300 रुपया लाव हुआ ना गी यहां 3700 मिला था यहां लोग समझ चुके हैं तो आई गया है 273 उनिट तो एक को कितना लाब हो रहा है 300 और बी को कितना लाब हो रहा है वहीं है यहांपे 27 iso मिला था गलती सीशड को मिल गया बावन सो यह heißt कि 25 का कपा लौट यहां पर 25 यहला है यह ओ तो तीन ही सो मिला है लेकिने को सीखीन सो मिल रहा है और सी को यहाँ iç crashes न्यादिर याहाँ 2400 मिल रहा है तो सी ही को तो सीथे सिधे घाटा हो गया व सी यही सवाल का जबाब होगा कि सबसे अधिक लाभ बी को हुगा और 25 रुपया हुगा बस इतना ही करना इसमें तो बिलकुल जी है थोड़ा सा प्रेक्टिस करेंगे और फास्ट फास्ट चीजों को बना लेंगे जब रिवीजन आपका कांटिनिवसली चलता रहेगा तो सवाल बनाने में तकलीफ नहीं होगी अन्य था आपको दिक्कत महसूस होगी हमेशा कोश्चन में दिक्कत महसूस होती रहेगी ठीक है दोस्तों तो इस प्रकार से हम लोग रेशियो पर 31 कोश्चन तक पूरा कर लिए और इसके बाद से अब हम लोग 31 के बाद का सवाल डिसकस करे अगली वीडियो में तो आज की वीडियो जो लोग देख रहे हैं ठीक है उन सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद